हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? स्वागत करते हैं आप सभी का Yuvashakti GK Quiz में। तो दोस्तों आज जो कि बिहार D.El.Ed के लिए हिंदी का प्रैक्टिस सेट नंबर नाइन लेके आए हुए हैं, क्योंकि इससे पहले ऑलरेडी हम सभी एट प्रैक्टिस सेट कंप्लीट कर चुके हैं। अगर नहीं देखे देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और प्लस में सारा प्लेलिस्ट बना दिए, तो वहां से जाके आप सभी कवर कर सकते हैं हर एक चीज़ को। जितना भी क्लास हुआ है वो प्लेलिस्ट में सारा चीज़ हम ऐड कर दिए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस प्रैक्टिस सेट को। कंप्लीट जरूर सॉल्व कीजिएगा, सारे सेलेक्टेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिया गया आज के इस लेक्चर में। और जो चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब करने बाद घंटे को प्रेस कर लीजिएगा आप सभी। आइए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। वाक्य क्या दिया हुआ है? तो वाक्य जो दिया हुआ है, जानते हैं कि परिश्रम का फल सदा ही मीठा होती है। इसमें कौन सा भाग त्रुटिहीन है? ऑप्शन दिया हुआ है, परिश्रम का फल मीठा होती है सदा ही, या हम जानते हैं कि। इसमें कौन सा भाग जो है फ्रेंड वो त्रुटिहीन है। चलिए बनाने का कोशिश कीजिएगा आप सभी। अगर वाक्य को पढ़िएगा तो पढ़ते ही आपको इसका आंसर मिल जाएगा कहां त्रुटिहीन है। क्या बोला गया हम सभी से? जानते हैं कि परिश्रम का फल सदा ही मीठा होती है, मीठा होती है। तो देखिए होती का प्रयोग यहां नहीं होगा, होता है उचित होगा, ध्यान रखिएगा। जानते हैं कि परिश्रम का फल सदा ही मीठा होता है, तो याद रखिएगा होती का प्रयोग यहां नहीं होगा, होता का प्रयोग होगा। यानी कि ऑप्शन नंबर इसमें बी क्या है, त्रुटि ही ध्यान रखिएगा आप सभी। तो ऑप्शन में बी इसका राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सही वर्तनी वाला शब्द का चयन करें, इनमें से किस शब्द का वर्तनी शुद्ध है? तो इसमें जो वर्तनी शुद्ध है ऑप्शन नंबर बी का है, ध्यान रखिएगा। सौ का कुल जो लिखा जाता है सौ का का कुल, तो ध्यान रखिएगा आप सभी। बाकी बात ये सभी वर्तनी क्या है, गलत है। ऑप्शन नंबर बी का वर्तनी सही है, ध्यान रखिएगा। तो इसी प्रकार से लिखा जाता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। चलिए देखिए मौखिक को किस प्रकार से लिखा जाता है, ये तो सबसे पहले आपका गलत हो जाएगा। मौखिक ऑप्शन में बी राइट आंसर रहेगा, ध्यान रखिएगा। इसका वर्तनी सत्य है, बाकी बात ये तीनों का वर्तनी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो मौखिक हम सभी कैसे लिखते हैं, मौखिक इस प्रकार से लिखा जाता है। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, रिक्त स्थानों को भरना था। देखिए बूढ़ा आदमी अपने डैश से दुखी है, चलिए बताएंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। बूढ़ा आदमी अपने डैश से दुखी है, यानी कि हम सभी कह सकते हैं कि बूढ़ा आदमी अपने बुढ़ापे से दुखी है। ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेगा। तो यहाँ पर जो खाली स्थान है यहाँ पर किसका प्रयोग होगा? बुढ़ापे का प्रयोग होगा, ध्यान रखिएगा, ना कि बचपन या जवानी या प्रशंसा, ये सभी से नहीं दुखी होता है। दुखी क्या होगा? वो अपने बुढ़ापे से दुखी होगा। बूढ़ा आदमी अपने बुढ़ापे से दुखी है, ध्यान रखिएगा आप सभी। आगे हैं, दिए गए वाक्य का विलोम चुने। योग का विलोम क्या होगा? चलिए बताएंगे योग्य का विलोम क्या होगा। ऑप्शन दिया हुआ है, तो हम सभी जानते हैं योग का विलोम क्या होता है, अयोग होता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। वहीं पर मूर्ख का अगर पूछ लिया जाए तो मूर्ख का क्या होता है? चतुर होता है। सौभाग्य का क्या होता है? तो दुर्भाग्य होता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। संयोग का क्या होता है? कुयोग होता है। तो याद रखिएगा संयोग का कुयोग लिख देते हैं, कुयोग होता है संयोग का, इसका क्या होता है? दुर्भाग्य होता है। तो याद रखिएगा आप सभी, दुर्भाग्य होता है, इसका क्या होता है? चतुर होता है, ठीक है। तो ये चीज क्लियर हो गया। योग का क्या हो जाता है? अयोग हो जाता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। अर्जुन का पर्यायवाची क्या होगा? तो याद रखिएगा आप सभी, अर्जुन का जो पर्यायवाची होता है धनंजय होता है, ध्यान रखिएगा आप सभी, क्लियर है। अर्जुन का पर्यायवाची क्या होता है? धनंजय होता है। इसके अलावा आप सभी याद रख सकते हैं अर्जुन का जो पर्यायवाची होता है वो क्या होता है? पार्थ भी होता है। उसके बाद आपका इंद्रपूत भी होता है, ध्यान रखिएगा इंद्रपूत भी होता है, पांडव भी होता है, गांडीवधर भी होता है। तो ध्यान रखिएगा आप सभी, गांडीवधर होता है। जगदीश का क्या होता है? तो इसका याद रखिएगा आप सभी, जगदीश का जो हो जाता है वो आपका शिव होता है, ठीक है। उसके बाद परमेश्वर होता है, तो ध्यान रखिएगा आप सभी। शमशीर का क्या होता है? तो शमशीर का जो होता है वो क्या होता है? तलवार, याद रखिएगा तलवार। उसके बाद कृपान, ठीक है। उसके बाद कोविंद का क्या हो जाता है? तो कोविंद का होता है विद्वान, उसके बाद होता है आचार्य, ठीक है, आचार्य होता है, याद रखिएगा आप सभी। तो क्लियर है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। मोहन ने रुपयों का प्रबंधन अपनी पत्नी की गहने बेचकर किया, इसमें से कौन सा भाग त्रुटिहीन है?
तो अगर आप इस वाक्य को पढ़िएगा तो यहां देख लीजिए, मोहन ने रुपयों का प्रबंधन अपनी पत्नी की गहने बेचकर किया है। ये क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे, की का प्रयोग नहीं होगा, यहाँ पे के का प्रयोग उचित होगा। मोहन ने रुपयों का प्रबंधन अपनी पत्नी के गहने बेचकर किया है, ठीक है, अपनी पत्नी के गहने बेचकर किया है, ना कि की का प्रयोग होगा। तो ध्यान रखिएगा आप सभी, यहाँ पे क्या हो जाएगा, के का प्रयोग हो जाएगा। तो यहाँ पे कौन सा त्रुटिहीन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अपनी पत्नी की गहने बेचकर किया है, ये गलत हो जाएगा, यहाँ पर के का प्रयोग उचित होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी बात ये सभी क्या था, सही था। आगे देख लीजिएगा, आगे जो दिया हुआ है मुहावरा से संबंधित क्वेश्चन है, अंग अंग ढीला होना का अर्थ क्या होता है? तो अंग अंग ढीला होना का अर्थ जो होता है अत्यधिक थक जाना। Option number C right answer रहेगा। क्लियर है? अंग अंग ढीला होना का अर्थ क्या हो जाता है, अत्यधिक थक जाना। वहीं पर अगर क्वेश्चन आपसे से पूछ लिया जाए, अपनी डफली अपना बजाना का अर्थ क्या होता है, अपने मन की करना, ध्यान रखिएगा। वहीं पर अंधों में काना राजा का अर्थ क्या हो जाता है, इसका मुहावरा का अर्थ क्या होता है, तो अज्ञानियों में अल्प ज्ञान वाले का सम्मान, ध्यान रखिएगा। यानी कि जो ज्ञानी आदमी है उसको सम्मान नहीं दिया जा रहा है और जो ज्ञानी नहीं है उसे सम्मान दिया जा रहा है, उसी को कहा जाता है अंधों में काना राजा। दिए गए वाक्य के लिए शब्द चुनिए, जन्म से अंधा हो उसे क्या कहा जाता है? जो जन्म से अंधा हो उसे जन्मांध कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर डी राइट आंसर रहेगा इसका। क्लियर है? आगे देख लेते हैं। आगे जो दिया हुआ है वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए दिया हुआ है। वाक्य दिया हुआ है, शीला मेरी बहन है और वह बच्चों के साथ खेल रहा है। यहाँ पे कौन सा वाक्य प्रतिस्थापित होगा, यानी कि यहाँ पर त्रुटिहीन है और सही वाक्य कौन सा आएगा, बच्चों के साथ खेल रहा है। तो देखिए इसमें जो सही होना चाहिए ऑप्शन में भी इसका राइट आंसर रहेगा, ध्यान रखिएगा। बच्चों के साथ खेल रही है का प्रयोग होगा, क्योंकि शीला क्या है, शीला स्त्रीलिंग है, तो इसके लिए रही उचित प्रयोग होगा, ना कि रहा। रहा किसके लिए होगा, लड़कों के लिए रहेगा, ध्यान रखिएगा अगर लड़का का यह बात होता। तो शीला मेरी बहन है, वह बच्चों के साथ खेल रही है, ध्यान रखिएगा, तो यहाँ रही का प्रयोग होगा। ऐसे वाक्य पढ़ते ही आपको पता चल जाएगा कि रहा है या रही है का प्रयोग होगा। तो शीला मेरी बहन है, वह बच्चों के साथ खेल रही है, तो ऑप्शन में भी इसका राइट आंसर रहेगा, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, वह वाक्य का भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। आजकल तापमान में तेजी से परिवर्तन हो रही है। इसमें से कौन सा वाक्य जो है फ्रेंड वो त्रुटिहीन है? ऑप्शन दिया हुआ है परिवर्तन हो रही है या तापमान में या आजकल या तेजी से। तो ध्यान दीजिएगा आप सभी, यहाँ पे जो त्रुटिहीन है वो क्या हो जाएगा आपका, रही है का प्रयोग नहीं होगा, यहाँ पे रहा का प्रयोग रहेगा, ध्यान रखिएगा, क्योंकि तापमान जो है फिर ये क्या है, पुल्लिंग शब्द है, ध्यान रखिएगा। और पुल्लिंग शब्द जहां पे उपयोग किया जा रहा है वहां रहा का उपयोग होगा, ध्यान रखिएगा आप सभी। यानी कि आजकल तापमान में तेजी से परिवर्तन हो रहा है, ना कि हो रही है, तो ध्यान रखिएगा, क्योंकि तापमान क्या है, पुल्लिंग शब्द है, तो इसके लिए जो प्रयोग होगा रहा का प्रयोग होगा, ना कि रही का प्रयोग होगा। तो यानी इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए त्रुटिहीन है, ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेगा, ध्यान रखिएगा आप सभी। यानी कि आजकल तापमान में तेजी से परिवर्तन हो रहा है, ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, पर्यायवाची शब्द दिया हुआ है, कुबेर का पर्यायवाची शब्द क्या होगा फ्रेंड? चलिए बताएंगे आप सभी, कुबेर का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा आप सभी, कुबेर का जो पर्यायवाची होता है यक्षराज होता है, याद रखिएगा आप सभी। क्या होता है? यक्षराज होता है। यमराज का क्या होता है? वो यम होता है, प्लस में आप सभी सूर्यपुत्र को याद रखिएगा। क्या याद याद रखिएगा आप सभी? सूर्यपुत्र को। महाराज का क्या होता है? तो महाराज का हो जाता है भूप प्लस में निरुपति। उसके बाद गिरिराज का क्या होता है? तो गिरिराज का जो होता है हिमालय, ठीक है, क्या होता है? हिमालय। उसके बाद आपका पर्वतराज हो जाएगा। तो याद रखिएगा आप सभी, हिमालय पर्वतराज गिरिराज का होता है। उसके बाद महाराज का क्या होता है? भूप और निरुपति होता है, निरुपति होता है। और यमराज का क्या होता है? यम और सूर्यपुत्र होता है। आगे देख लीजिए, आगे जो दिए हुए हैं रिक्त स्थान को भरने के लिए दिया हुआ है। वसंत पंचमी के दिन देवी से डैश की जाती है। तो हम सभी जानते हैं कि वसंत पंचमी के दिन देवी से क्या की जाती है? प्रार्थना की जाती है। ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेगा। आगे देख लीजिए, अगला है दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। यानी कि रेखांकित शब्द जो दिया हुआ है यहाँ कौन सा एक विकल्प आएगा, यानी कि ये चार ऑप्शन में कौन सा शब्द यहां पर उचित होगा, विस्थापित होगा। क्या दिया हुआ था वाक्य? कन्या की सुपात्रता का मापदंड केवल दहेज के स्वरूप से तय करना जाने लगा, तय करना जाने लगा। तो यहां पढ़ते ही आपको पता चल गया कि त्रुटिहीन भाग यहां पर ही है, करना नहीं होगा, ध्यान रखिएगा आप सभी। यहां पे क्या उपयुक्त शब्द होगा, तो ध्यान रखिएगा किया जाने लगा। क्या कर सकते हैं हम सभी? किया जाने लगा, यानी कि कन्या की सुपात्रता का मापदंड केवल दहेज के स्वरूप से तय किया जाने लगा, तो किया का प्रयोग होगा। तो इसमें ऑप्शन नंबर जो हो जाएगा वो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, स्वरूप से तय किया जाने लगा। तो ध्यान रखिएगा, ये पढ़ते ही आपको पता चल गया होगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, रिक्त स्थान को भरने के लिए दिया हुआ है मेरी बस डैश गई थी। तो सिंपल सा है, मेरी बस छूट गई थी, ध्यान रखिएगा, ए राइट आंसर रहेगा। आगे देख लीजिए, वही दिया हुआ है रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त शब्द यानी कि विकल्प का चयन करें। रेखांकित शब्द दिया हुआ है, यहाँ पे कौन सा विकल्प आएगा। वाक्य दिया हुआ है गणतंत्र दिवस की परेड में सैनिक कदम ताले कर रहे हैं, तो इसमें से कौन सा उपयुक्त विकल्प आएगा ये चार ऑप्शन में से। ऑप्शन दिया हुआ है सैनिक कदम ताल कर रहे हैं, सैनिक कदमों ताल कर रहा है, या सैनिक कदमों ताल कर रहे हैं, या सैनिक कदम तालों कर रहा है। तो ध्यान रखिएगा आप सभी, गणतंत्र दिवस की परेड में सैनिक कदम ताले कर रहे हैं, ये गलत हो जाएगा। यहां ताल का प्रयोग उचित होता, कदम ताल, कदम, कदम ताल, कदम ताल का प्रयोग कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा आप सभी, यानी इसका ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेगा। गणतंत्र दिवस की परेड में सैनिक कदम ताल कर रहे हैं, योजक चिन्ह आएगा बीच में, ध्यान रखिएगा आप सभी। कदम ताले नहीं होगा, ध्यान रखिएगा, कदम ताल उचित होगा। गणतंत्र दिवस की परेड में सैनिक कदम ताल कर रहे हैं, तो ऑप्शन में ए इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर। आगे है रिक्त स्थान को भरने के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन कीजिए। आकाश में डैश चमक रहा है, तो आकाश में क्या चमकता है, हम सभी को पता है कि आकाश में तारा चमकता है, ध्यान रखिएगा। चांदी, बादल, सोना चमकता है आकाश में? नहीं, तारा चमकता है। आगे देख लीजिएगा, निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो अंधे के हाथ बटेर लगना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है, यानी कि अंधे के हाथ बटेर लगना मुहावरे का क्या अर्थ है।
तो ऑप्शन में ए हो जाएगा बिना प्रयास की कीमती वस्तु मिल जाना। ए राइट आंसर रहेगा। क्लियर है। अंधे के हाथ बटेर लगना मुहावरे का अर्थ क्या है? बिना प्रयास के ही कीमती वस्तु मिल जाना। आगे देख लीजिए, विलोम शब्द दिया हुआ है, यश का विलोम क्या होता है? यश का विलोम जो होता है अपयश होता है। ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेगा, अपयश होता है। तो ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, जो मोक्ष चाहता हो उसे क्या कहेंगे हम सभी? तो ध्यान रखिएगा आप सभी, इसे मुमुक्षु कहेंगे हम सभी, जो मोक्ष चाहता हो। ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेगा। तो चलिए आज कितना ही, आज की सेट को हम सभी यहीं कंप्लीट करते हैं। आज के ये सेट कैसा लगा आप सबको नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आज के सेट अच्छा लगा, हेल्पफुल हो तो क्लास को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। और जो भी एप्लीकेशन से अभी तक नहीं जुड़े, क्लास ज्वाइन नहीं किए, जाइए ज्वाइन कीजिए और तैयारी कीजिए, क्योंकि वहाँ सारा चीज़ टू the point cover करवाया गया है, जो कि बिल्कुल थ्योरी क्लास दिया गया है। अगर आप भी एक सीट पक्का करना चाहते हैं सरकारी कॉलेज में तो जाइए, अभी भी आपके पास समय है, तैयारी कीजिए आप सभी, क्योंकि अभी एग्जाम में थोड़ा समय है। इतने समय में आप बेहतर तरीके से तैयारी कर लीजिएगा अगर थोड़ा सा मेहनत को बढ़ा देते हैं तो। जो एप्लीकेशन पे सारा चीज़ आपको दिया जा रहा है बिल्कुल टू the point, जो आपका एग्जाम सिलेबस है। तो जाइए आपसे ज्वाइन कीजिए और तैयारी करना शुरू कीजिए। ज्वाइन कैसे करना है, वीडियो बना हुआ है, वीडियो को देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, प्लस में कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है। अन्यथा मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, उसके बाद मोबाइल नंबर दे के आप सभी रजिस्टर करके नाम मेंशन करके आप सभी लॉगिन कर लीजिए, वहां से आप क्लास में ज्वाइन कर सकते हैं। मिनिमम फी में आपको तैयारी करवाया जा रहा है वहां पे। जय हिंद, वंदे मातरम।